मैं आपको एक बात बताऊं कि यहाँ पे अब जीएमसी इस्टेब्लिश हो गया। जीएमसी इस्टेब्लिशमेंट का ही सवाल ये है कि लोगों की उम्मीदें अब बहुत ज़्यादा बढ़ गई कि हमें यहाँ पे टर्शरी केयर जो है वो दस्तयाब होगा। लेकिन जब हम जो मेडिकल फ्रेटर्निटी है या इनके जो हेड है, जब हम उनसे बात करते हैं कि यहाँ पे पेशेंट्स को वो केयर नहीं मिलता है जो मिलना चाहिए, वो कहते हैं कि हमारे यहाँ पे जगह की तंगी है। इससे पहले ये बनाया था जो है ये जो न्यूली कंस्ट्रक्टेड बिल्डिंग है हॉस्पिटल की, जो District Hospital है, ये 2017 से काम शुरू हो गया है, लेकिन अभी ये रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है। बहरहाल हम मिले ऑनरेबल गवर्नर साहब से, ऑनरेबल जो चीफ सेक्रेटरी साहब हैं उनसे, हमारी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन में जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेटिव हेड है डीएम, वो भी जब हमने एक इनको बुलाया वहाँ पे, तो उन्होंने कहा कि इस वक्त इंजीनियर्स ने कि इसको फंक्शनल बनाने के लिए, इस बिल्डिंग को फंक्शनल बनाने के लिए, ऑपरेशनल करने के बनाने के लिए हमें नौ करोड़ कुछ something thousand rupee lakh rupees चाहिए कि जिससे हम इसे बाज़ाब्ता तौर पे फंक्शनल कर सकते हैं। बहरहाल वही प्रपोज़ल गया फिर ऊपर, तो एलजी साहब ने नॉड दिया कि इनको कुछ five lakh five crore rupees release भी है, लेकिन जो कंट्रैक्टर ऑलरेडी थे इसके, तो उन्होंने कहा कि मेरी बहुत सारी पेंडेंसीज़ हैं इसमें, तो ये काम मुझे मिलना चाहिए। लेकिन गवर्नमेंट ने क्या किया, उन्होंने कहा कि ये काम हम सब सबलेट कर सकते हैं, सब कंट्रैक्ट कर सकते हैं कि ये किसी और को देंगे जो नौ लाख का पेंडिंग वर्क है। लेकिन वहाँ पे जो कंट्रैक्टर है उसका ये मानना है कि जो काम अभी तक मैंने किया है तो ये काम भी मुझे मिलना चाहिए। बहरहाल he went to the court, right. लेकिन अब ये कोर्ट शोर्ट का जो ये केस चलता है, लेकिन लोग सफ़र कर रहे हैं बहुत ज़्यादा। मेरी जो एडमिनिस्ट्रेशन है उनसे गुजारिश है, एलजी साहब से एक दफ़ा फिर गुजारिश है कि इसमें खुद इंटरवीन करके जो ये रुका हुआ काम है इसे रीस्टार्ट करने की, क्योंकि पैसा तो आप लोगों ने रिलीज़ करवाया ही है, लेकिन सवाल ये है कि इस पे काम शुरू हो जाना चाहिए। लेकिन once it becomes a court matter, आपको पता ही है कि ये कभी थमने का नाम ही नहीं लेगा, लेकिन तब तक लोग बहुत ज़्यादा सफ़र करेंगे। आप मुझे बताओ, अब हमारी गुजारिश है being representative of this area की इसको ऑपरेशनल बनाने के लिए जो आपने पैसा रिलीज़ किया है तो आ, करने की ज़रूरत है, इसे काम स्टार्ट करने की ज़रूरत है। और उतना ज़्यादा भी काम नहीं रह रहा है, लेकिन अगर ये रोबस्ट मैकेनिज़्म पे काम करे, यहाँ पे वह ये करे, तो सम थ्री फोर मंथ्स में तो ये मेरे ख्याल से कंप्लीट हो जाएगा। इसको कहते हैं ना आगे दौड़ पीछे छोड़, ये वाला एटीट्यूड नहीं चलने वाला। ये तो सवाल ही पैदा नहीं हो सकता हम ऐसा करने देंगे। नई बिल्डिंग की ज़रूरत है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन पुराना तो पहले कंप्लीट करो ना।
जब ये कंप्लीट हो जाएगा, आपको पता चलेगा कि मुझे कितनी और ज़्यादा बेडेड हॉस्पिटल बनने की बिल्डिंग बनाने की ज़रूरत है। It's really good. हम ये नहीं कहते हैं कि वो नहीं होना चाहिए, लेकिन ये ये तो कंप्लीट होने दो पहले, इसको छोड़ेंगे। इतना मतलब एक मॉडर्न लाइंस पे बनाया गया ये हॉस्पिटल है, न्यूली कंस्ट्रक्टेड बिल्डिंग है वहाँ पे, इसको हम छोड़ देंगे और आगे आगे जो बाकी सारे जो इस वक्त डिपार्टमेंट्स का आपको तो पता ही है, हमने जुगाड़ किया है जीएमसी के बाद उन बेचारों ने, जो एडमिनिस्ट्रेशन है हमारी, जो प्रिंसिपल है, आपकी जो सुप्रिटेंडेंट, डिप्टी सुप्रिटेंडेंट, बाकी लोग जो इसमें मतलब उन्होंने जुगाड़ करके जो बिल्डिंग्स अवेलेबल थी उसमें वहाँ पे कुछ में लैब्स रखवाए, ब्लड बैंक किसी में किसी में उन्होंने डिपार्टमेंट्स को अलग अलग जो डिपार्टमेंट्स है कहीं पे रखवाया, गायनी किसी बिल्डिंग में, पीडियाट्रिक किस, किसी बिल्डिंग में। मतलब ये क्या है, what is this? मेरे ख्याल से ये अच्छा एटीट्यूड नहीं है। पहले ये कंप्लीट होने चाहिए चाहिए उसके बाद हम आगे देखेंगे। But we are supposed as as a council and I talk to the chairman, vice chairman as well, जो रिप्रेजेंटेटिव्स है, तो हम मिलेंगे इंशाल्लाह, क्योंकि ये हमारा कॉमन एसेट है डिस्ट्रिक्ट कुपवाड़ा का। तो हम एलजी साहब से मिलेंगे इंशाअल्लाह ताला, उनसे बताएंगे कि आप खुद इंटरवीन करके इस मसले को रिज़ॉल्व करें, इसमें काम जल्द से जल्द शुरू होने होना चाहिए।